स्टीकर सेट बनाने की ये मशीन है ये जीटेक की मशीन है जो आप देख सकते हो ये स्टॉन की सीट बनाने का काम करती है ये मशीन कैसे चलता है अब हम आपको बताएंगे ये जो ट्रे है ये पहले अंडल लगानी परती है ये जो चार बटन दिये गए है जिसको आपको ब्लूस करके इसके अंदर ये ट्रे को लगा दिना है ये ट्रे के पीछे स्पॉंज का पूरा सेट लगा हुआ है ये चार बटन को आपको अच्छी तड़ से टाइट कर देना है ये मशीन जो है अभी इसके अंडर आप सबसे पहले ये मशीन चेक करने का आपको पॉइंट बटाते है सबसे पहले ये मशीन में थोड़े स्टॉन डालिए स्टॉन के अंडर आपको थोड़ा पावडर डालना जरूरी है पावडर डालने से ये स्टॉन है वो आपका अच्छी तरह से फिलफ होगे और अभी ये स्टॉन इसमें रेमे आप डाल दीजिए अभी हम आपको इसका फंक्शन बता लेए ये जो है ये आपकी मोटर का कंट्रोलर है आप इससे अपनी मोटर की स्पीड बड़ा और घटा सकते हैं ये जो बटन है ये आपका टाइमर है ये आपको दिखता है दो से दस तक का आप जितने पर भी रखोगे उतने सेकंड ये ट्रे यहां पर चलेगी फिर वापिस जाएगी तो अब ये दूनों का फंक्शन हमने आपको बटाया ये शेंसर से ये यहां पर एक शेंसर आता है यहां पर दून सेंसर आते है ये जो है सेंसर अब हम आपको बटाएंगे आपनी जो ट्रे फिट की हुई है वो चालू करके पहले एक बार टेस्ट कर लीजिए आपके कांच पर एक भी डाइमन रहना नहीं चाहिए तो आपकी ट्रे जो फिट की हुई है वो ओके है ये देखे आपकी ट्रे में से डाइमन नहीं निकल रहे है मिंच के आपका जो फिटिंग किया हुआ है वो सही है अब हम आपको इसके पर डाइ कैसे लगाना है वो बटाएंगे ये जो वर्किंग एरिया है ये जो आपको पट्टी डीख रही है ये डाइ उसके अंदर ही लगनी चाहिए ये आप शेलो टेप लेके ये डाइ को चिपका सकते है ये डाइ जो है ये आप कारपेट से भी काट सकते हो और इसका स्पेशल पेपर भी आता है ये डाइ आपकी लेजर मशिन पे कट्टी है लेजर मशिन आप जहां पे भी हो ये डाइ काट सकते हो और ये मशिन आपको गोईल सोईंग मशिन में मिलेगी हम आपको इसका contact number और address ये वीडियो में दे देंगे तो आप उनको contact करके ये machine आप खरीच सकते हो और उसके बारे में जो भी जानकारी चाहिए वो ले पाएंगे अभी ये हमने यहाँ पे dye फीट कर दी है अब हम आपको इसके उपर डाई के उपर सबसे पहले powder डालना जरूरी है वह पाउडर डालने से क्या होगा कि डाई के अंदर जो गम लगा हो और स्कॉन के अंदर गम लगा हो तो स्कॉन अंदर नहीं रहेगा और पूरा आपके साथ वो ये sticker के साथ उपर आ जाएगा देखिए अभी हम यह मसीन चालू करते हैं यहां से यह स्वीच है यह स्वीच डबाने से यह मसीन चालू हो जाएगी यह देखिए आपकी सीट के अंदर पूरे स्टॉन फिल अप हो गए यह मसीन 10 गंटे में 1500 से 2000 सीट आप निकल पाएंगे इतनी कैपेसिटी रखती है तो आपका काम बहुत आसान हो जाता है और आप यह अच्छी तरह के से यह सीट बना के आप अपने स्टॉन साड़ी पे कूर्टी पे हर जगा स्टॉन आप लगा सकते हो और यह बिदनस आप कर सकते हो यह जीटेक की मसीन है यह देखिए जो आपको गोईल सोइंग मसीन में मिलेगे अब हम आपको यह स्टॉन जो है सीट पे उठा के बताते हैं यह देखिए यह जो आपके स्टॉन है यह स्टिकर पे आ गए बाद में यह स्टिकर आप हिट प्रेस मसीन जिसके उपर आपको साड़ी पे स्टॉन चिपक जाएगा उस पे उपकर उपर ले जाके आपको चिपका देना है उसका वीडियो भी हम बहुत जल्ली बनाएंगे और आपको उसकी भी जानकारी देंगे अब एक और सीट आपको निकाल के बताते हैं देखिए यह सीट मेंटे सब स्टॉन निकल गए और आपकी यह स्टिकर सीट पे आ गए है अब हम वापिस एक बार उसको आपको चला के करती है यह देखिए पूरे हॉल फिलफ हो गया है और आपको वापिस एक बार उसको सीट पे उठा के बता देंगे कि यह देखिए तो यह मसीन आपकी बहुत आसानी से यह बुट्टे बना देती है और आप ज़्यादा प्रोडक्शन ले पाएंगे और मुनाफ़ा कर पाएंगे इसके हम कई सेम्पल से वह आपको बताएंगे यह देखिए यह पूरा गला है यह देखिए यह स्टॉन का पूरा गला बनाया हुआ है यह हमारे पास थोड़ी जो सेम्पल से जो हमारे ग्राकों ने बना के हमको बताया हुआ है वो हम आपको दिखा रहे हैं बहुत ही बढ़िया आप अलग-अलग डिजाइन से अलग-अलग आप अपने दिमाग से यह काम कर सकते हो यह देखिए बहुत ही बढ़िया लगता है यह हमारे पास करीबन 15-20 सेम्पल है जिससे आपको बटा चलेगा कि यह मसीनों में कैसा कैसा काम होता है इसके लिए हम आपको यह डिजाइन के तौर पर बटा रहे हैं आप एक-एक अच्छे-अच्छे ड्रेस के गले बना सकते हो बहुत ही बढ़िया डिजाइन अलग-अलग-अलग-अलग आप क्रियेट करके आपके ड्रेस में लगा सकते हो यह पूरी स्टौन की डिजाइन से बहुत ही बढ़िया काम उठा है यह देखे यह दो कलर का काम है दो कलर का काम करने के लिए आपको डिजाइन में डिजाइन को दो पार्ट में करना पड़ेगा और आप इसको दो कलर का भी काम कर सकते हूँ बहुत सारी डिजाइन ऐसी है जो हम आपको बटा रहे हैं यह सिल्वर और गोल का कॉंबिनेशन है यह गले में तो आपको यह मशिन के बारे में हमने जानकारी दी और इसमें क्या काम होता है कैसे काम होता है वो सब हमने आपको फंक्सन दिखाए तो अगर आपको यह मशिन खरिदना है तो यह वीडियो में दिये गए नंबर पर आप जरूर कॉल करें और जानकारी लें तो इंग मशिन गुरू में हमारा वीडियो आपको एंड तक देखने के लिए धन्यवाद और अगर यह वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें